मेरे प्ये बेहनों और भाईयों भांजियों करोना वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए जंग जारी है। आप सबका साहोग मिल रहा है। मैं आभारी हूँ। मेरे ऐसे भाईयों बेहन जो दूसरे प्रदेसों में हैं काम के लिए भाग गए थे। मैं उनसे निविदन करना चाहता हूँ। वो चिंता ना करें परिशान ना हूँ। मेरी सभी राज्यों के मुखमंत्रों से चर्चा हुए है। उनके भोजन की और आवास की भही विवस्था की जाएगी। और उसमें जो राशी लगेगी वो मद्धप्रेश सरकार खर्च करेगी। गंतव तक पहुंचाने में भी उनको हर संभव सहोग किया जाएगा। चिंता ना करें। मैं मद्धप्रेश की साड़े साथ करोड़ चंता, मद्धप्रेश की सरकार आपके साथ खड़ी है, आपकी हर संभव चंता की जाएगी। मेरे पिये बेहनों और भाईयों, भांजी और भांजीयों, करोना वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए जंग जारी है। आप सब का स्वयोग मिल रहा है, मैं आभारी हूँ। जंदा की कटनायों को धान में रखते हुए, आज कुछ और फैस्पले हमने किये हैं। हमारे किसान भाईयों को केसेसी की रासी जम्मा करने की अंतिम तिथी, 31 मार्श थी, उसको अब बढ़ा के 30 अपरेल कर दिया गया है। प्राइवेट सेक्टर के भी प्रोफेशनल टेक्स देने वाले हमारे सभी साथियों को अब प्रोफेशनल टेक्स की भुक्तान की तिथी बढ़ा के 30 अपरेल कर दी गई है। संपत्तिकर जम्मा करने की तिथी भी अब 30 अपरेल तक बढ़ा दी गई है। प्रदेस में संपत्ति क्रेव विक्रे की बर्स 2019 और 20 की कलेक्टर गाइड लाइन अपरेल 30 तक यथावत लागू रहेगी प्रदेस के सभी इसकूलों में फीज जमा करने की भी अंतिम्ति थी अब 30 अपरेल कर दी गई हैं मेरे कई गरीब भायों और बहन जो बाहर के प्रदे मैं उन्हीं बताना चाहता हूं कि हमने सभी संबन्ध इत्राजियों के मुखवंतियों से चर्चा किये वहां का प्रिसासन भी आपके ठहरने के और भोजन की व्यवस्था कर रहा हैं उसमें कसर नहीं रहने देंगे लेकिन अगर कोई बापिस लोट रहें तो मेरी अपील है कि जहां रुक सकते हों रुकें अत्यंत आवसक होने पर विदिवत ज्याच करके उनको गंतव तक पहुंचाने का काम किया जाएगा जो गरीब हाई बहन मेरे कई विधायक बत्रों ने का था ऐसे जिनके पास रासनकार नहीं हैं वो भी चिंता ना करें उनको इस महीने निस सुलक रासन प्रदाय किया जाएगा ताकि भोजन की व्यवस्था में कोई कठना ही ना हो कोई दिक्कत ना हो